आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर, the Himalayan study YouTube channel पर। और इस समय की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि NTA NET JRF 2021 रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। और दूसरी सूचना है CTET 2021 रिजल्ट के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी। जो लोग नए हों हमारे इस चैनल पर, वह सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ मिलती रहें। और इसी चैनल के माध्यम से सरकारी नौकरियों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी जाती हैं। तो देखिए, पहली सूचना है NTA UGC NET 2021 exam result. तो काफ़ी समय से इंतजार कर रहे थे अभ्यर्थी, तो आज जो है 19 फरवरी 2022 को एनटीए ने नेट JRF का रिजल्ट घोषित कर दिया है। और ये सरकारी रिजल्ट पे आप लोग चेक कर सकते हैं। ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने यूजीसी नेट की परीक्षा दी है, तो ये इस समय की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज ये है कि एनटीए ने नेट JRF का रिजल्ट घोषित कर दिया है। तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में शेयर कर दें ताकि सभी को ही जानकारी मिल जाए, क्योंकि काफ़ी दिन से इंतज़ार कर रहे थे अभ्यर्थी, तो ये इंतज़ार उनका ख़त्म हो चुका है। और इसके बाद हम देखते हैं आगे, तो देखिए ये जानकारी है केंद्रीय स्कूल शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा घोषित करेगा, यानी कि सीटेट का रिजल्ट जारी होने वाला है। परीक्षा के लिए उपस्थित हुए सभी उम्मीदवार सीबीएसई यानी कि सीटेट की आधिकारिक वेबसाइट CTET dot N I C dot in पर अपना रिजल्ट देख सकते हैं। और जल्द ही आपका रिजल्ट डिक्लेयर होने वाला है, जो कि आज के मीडिया जगत के माध्यम से जानकारी मिली है। उम्मीदवार पिछले तीन दिनों से रिजल्ट का इंतजार बेसब्री से कर रहे हैं, लेकिन रिजल्ट अभी तक जारी नहीं हो पाया है। तो अभ्यर्थी जो हैं सोशल मीडिया पर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त कर रहे हैं और काफ़ी अभ्यर्थी इसमें वेबसाइट को बार-बार चेक कर रहे हैं कि कब जारी होगा, यानी कि सीटेट का रिजल्ट आपका। तो ये इंतज़ार आपका ख़त्म होने वाला है, जल्द ही आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा।
और ये परीक्षा आपकी कराई गई थी CTET में प्राइमरी और जूनियर लेवल की। इन दोनों का रिजल्ट आपका एक साथ डिक्लेयर होगा और आपका जो है पूरा एक तरीके से मार्कशीट आपकी जारी कर दी जाएगी। तो इस वीडियो को आप लोग शेयर जरूर कर दें सभी को, ताकि सभी को जानकारी मिल जाए। और जैसी रिजल्ट आएगा आपको इसी चैनल के माध्यम से हम वीडियो बनाकर जानकारी दे देंगे। और कोई भी वैकेंसी आएंगी केंद्रीय विद्यालय से या नवोदय विद्यालय से, इसी चैनल के माध्यम से आपको जानकारी मिल जाएगी। तो इसके बारे में देखते हैं आगे। तो देखिए इसमें लिखा है, केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा 16 दिसंबर से 21 जनवरी 2022 तक देश भर के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की गई थी। बोर्ड ने 1 फरवरी 2022 को आंसर की जारी की और 4 फरवरी 2022 तक यानी कि सब्जेक्शन विंडो एक्टिव कर दी है और इसका रिजल्ट आपका जल्द ही डिक्लेयर होगा। तो देखते रहिए आप लोग हमारा channel the Himalayan study YouTube channel. धन्यवाद।